आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे कार्बोक्सिलेशन ऑफ फिनोल। फिनोल का कार्बोक्सिलेशन। फिनोल का जो कार्बोक्सिलेशन है वो क्षारीय माध्यम में कार्बन डाइऑक्साइड के साथ फिनोल को अभिकृत किया जाता है उच्च तापमान और उच्च दाब पे। यानी फिनोल है उसकी तुलना में फिनोल का जो फिनोक्साइड है वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए फिनोल डायरेक्ट ना लेकर के इसमें क्या लेते हैं, फिनोल का सोडियम फिनोक्साइड काम में लिया जाता है। तो फिनोल की सबसे पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करवाई जाती है, सोडियम फिनोक्साइड बनता है। उस सोडियम फिनोक्साइड की अभिक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड एक क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल है। पहले भी बताया कि सल्फोनेशन में जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो न्यूट्रल होता है, यहाँ कार्बोक्सिलेशन में भी जो इलेक्ट्रोफाइल है वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल है। तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी। सोडियम फिनोक्साइड में जब सोडियम फिनोक्साइड की अभिक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड के साथ उच्च उच्च तापमान पे करवाएंगे तो क्या बनेगा, जो फिनोल है उसका सोडियम जो आयन है, तो जो फिनोल है उसकी ऑर्थो या पैरा इस पोजीशन पे क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल कार्बन डाइऑक्साइड है उसका अटैक होगा, यहाँ पे ये जुड़ेगी और बनेगा क्या, sodium salicylate. Sodium salicylate salicylate ortho sodium salicylate और पैरा सोडियम सैलिसिलेट। और जब बने हुए सोडियम सैलिसिलेट का हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो क्या बनेगा, सैलिसिलिक अम्ल। मैकेनिज्म, मैकेनिज्म में यहाँ सबस्ट्रेट क्या है, फिनोल है, फिनोल का सोडियम फिनोक्साइड है और इलेक्ट्रोफाइल क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड है, इसमें कार्बन और ऑक्सीजन के बीच क्या है, अनसैचुरेटेड पाई बॉन्ड है और यहाँ पे दोनों जो एटम कार्बन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में क्या है, डिफरेंस है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ऑक्सीजन की तरफ होती है, कार्बन पे पार्शियली पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये कार्बन है वो एज इलेक्ट्रोफाइल की भांति व्यवहार करता है और ये सोडियम जो फिनोक्साइड है उसमें ऑर्थोपैरा डायरेक्टिव होने के कारण सोडियम फिनोक्साइड के जो फिनोल है या सोडियम फिनोक्साइड जो है फिनोल का ही एक क्या है, साल्ट है। इस साल्ट में जो ऑक्साइड है फिनोल पे जुड़ा हुआ का बेंजीन वलय से जुड़ा हुआ, उसकी ऑर्थोपैरा पोजीशन पे क्या आता है, नेगेटिव चार्ज आता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होती है ड्यू टू रेजोनेंस। और यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल का कार्बन जो है वो अटैक करता है और ये जुड़ता है। अब होगा क्या कि जैसे ही ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन बेंजीन रिंग को दिए तो ऑर्थो पे नेगेटिव आया, वहाँ पे कार्बन ने अटैक किया। अब जिस कार्बन पे कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बन जुड़ रहा वहाँ पहले से क्या जुड़ा हुआ, हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। ये हाइड्रोजन है वो अपना इलेक्ट्रॉन पेयर इस बेंजीन रिंग को देता है और फिर वापस ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन पेयर ले लेता है और हाइड्रोजन वहाँ पे जाके जुड़ जाता है और क्या बन जाता है, सोडियम सैलिसिलेट। और बने हुए सोडियम सैलिसिलेट का हाइड्रोलाइसिस करवाया जाता है, जल अपघटन करवाया जाता है अम्लीय माध्यम में, तो क्या बनता है? Salicylic acid. अब ये बना हुआ जो सैलिसिलिक एसिड है उसके क्या यूज है? कार्बोक्सिलेशन से क्या बनता है? सैलिसिलिक, ऑर्थो सैलिसिलिक एसिड और पैरासैलिसिलिक एसिड बनता है। अब बने हुए सैलिसिलिक एसिड का क्या उपयोग है? ये जो सैलिसिलिक एसिड है ये तीन प्रकार की अभिक्रियाएं देता है। जब इस सैलिसिलिक एसिड का एसाइलेशन करवाया जाता है और एस्ट्रीफिकेशन किया जाता है, एसाइलेशन करवाते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड के द्वारा, तो एसाइलेशन किसका होता है? फिनोल का होता है, हाइड्रोक्सी ग्रुप का एसाइलेशन होता है और एसिटिल ग्रुप जुड़ता है और बनता क्या है? ऑर्थो एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड, जिसे क्या कहते हैं? एस्प्रिन कहते हैं। जनरल भाषा में अपन डिस्प्रिन भी कहते हैं। ये क्या है? एस्प्रिन ही है। एस्प्रिन क्या है? ऑर्थो एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड। और दूसरा, जब इस बने हुए सैलिसिलिक एसिड का एस्ट्रीफिकेशन करवाया जाता है, एस्ट्रीकरण करवाया जाता है मेथेनॉल के साथ अम्लीय माध्यम में, तो जो एस्ट्रीफिकेशन होता है वो कौन से ग्रुप का होता है? कार्बोक्सिलिक ग्रुप का होता है। सैलिसिलिक एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप का एस्ट्रीफिकेशन मेथेनॉल के साथ और फिनोल के साथ। मेथेनॉल के साथ होगा तो मैथिल सैलिसिलेट बनेगा और इस मैथिल सैलिसिलेट को क्या कहते हैं? ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन। और फिनोल के साथ जब इसका एस्ट्रीफिकेशन करवाया जाता है तो फेनिल सैलिसिलेट बनता है, जिसे क्या कहते हैं? सेलोल कहते हैं। तो ये तीनों रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट ऐसे भी पूछा जा सकता है फिनोल से निम्नलिखित को कैसे प्राप्त करोगे, how we obtain salol, oil of wintergreen, aspirin from a phenol. तो फिनोल से कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले फिनोल से अपन क्या प्राप्त करेंगे? सैलिसिलिक अम्ल प्राप्त करेंगे। और बने हुए जो सैलिसिलिक एसिड के इसकी ये अलग-अलग रिएक्शंस हैं। जब एसाइलेशन करते हैं तो एस्प्रिन मिलता है, एस्ट्रीफिकेशन फिनोल के साथ करवाया जाता है तो फेनिल सैलिसिलेट यानी सेलोल मिलता है, और एस्ट्रीफिकेशन है वो मैथेनॉल के साथ करवाया जाता है, methyl salicylate oil of inter wintergreen है अपने को मिलता है। आगे राइमर टीमान रिएक्शन, ये रिएक्शन सारी हैं, आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ चुके हो, वही हैं। राइमर टीमान अभिक्रिया में क्या होता है, जब फिनोल की अभिक्रिया क्लोरोफॉर्म के साथ क्षार NaOH या KOH की उपस्थिति में करवाई जाती है तो बेंजीन जो रिंग है उसका क्या होता है, फॉर्माइलेशन होता है, formyl group CHO group है वो इसमें एंटर करता है, हाइड्रोजन निकलता है, सब्स्टिट्यूशन, ये भी एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ही है। तो ऑर्थो और पैरा सैलिसिलेल्डिहाइड मिल जाएंगे। पहले जो सैलिसिलिक अम्ल बना है उसी का जो कार्बोक्सिलिक की जगह फॉर्मेल्डिहाइड समूह है, फॉर्मिल समूह एंटर कर रहा है तो क्या बन रहा है, एल्डिहाइड, ये भी दोनों टाइप के मिल सकते हैं, बनते हैं, ऑर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड और पैरासैलिसिल एल्डिहाइड। अगर इसी राइमर टीमान अभिक्रिया में क्लोरोफॉर्म की जगह पे कार्बन टेट्राक्लोराइड का यूज किया जाता है, इसको अपन काम में लेते हैं तो क्या मिलता है, सैलिसिलिक एसिड मिलता है। तो सैलिसिलिक एसिड है वो कार्बोक्सिलेशन ऑफ फिनोल जो रिएक्शन है उसके द्वारा भी बना सकते हैं। दूसरा फिनोल की राइमर टीमान अभिक्रिया से भी क्या बना सकते हैं, सैलिसिलिक एसिड बना सकते हैं। लेकिन जनरली जो राइमर टीमान अभिक्रिया है उसमें फिनोल की रिएक्शन क्लोरोफॉर्म के साथ क्षारीय माध्यम में करवाई जाती है और क्या मिलता है, सैलिसिल एल्डिहाइड बनता है। यहाँ पे जो इलेक्ट्रोफाइल है वो क्या होता है, क्लोरोफॉर्म और NaOH के बीच रिएक्शन से बना हुआ डाइक्लोरोकार्बिन, ये भी क्या है, न्यूट्रल है, डाइक्लोरोकार्बिन। ये क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल की भांति व्यवहार करता है। तो होता क्या रिएक्शन के मैकेनिज्म में देखो, सबसे पहले क्लोरोफॉर्म और क्षार NaOH की अभिक्रिया होगी। NaOH का जो हाइड्रोक्साइड आयन है वो क्लोरोफॉर्म से प्रोटॉन लेगा तो इस पे नेगेटिव चार्ज हो गया, ट्राइक्लोरोकार्बेनाइन बन गया, ट्राइक्लोरोमेथेन का जो कार्बेनाइन बन गया। अब इसमें से एक क्लोराइड निकल जाएगा तो क्या बन जाएगा, डाइक्लोरोकार्बिन। अब ये डाइक्लोरोकार्बिन क्षार और फिनोल के बीच अभिक्रिया से क्या बन गया, फिनोक्साइड आयन। ये फिनोक्साइड आयन जैसे ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएगा तो ऑर्थो और पैरा पे क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, जिस पे ये डाइक्लोरोकार्बिन जो कि एक इलेक्ट्रॉन न्यून स्पीसीज है, इलेक्ट्रोफाइल है, ये क्या करेगा, ऑर्थो और पैरा पे अटैक करेगा। और अटैक करने के बाद जैसे यहाँ आप मैकेनिज्म में देख रहे हो कि फिनोक्साइड पे कार्बन डाइक्लोरोकार्बिन ने अटैक किया तो ये जो नेगेटिव चार्ज है वो कार्बिन के कार्बन पे आ गया। अब यहाँ से यहाँ पे जो जलीय माध्यम में ये रिएक्शन हो रही है तो H2O के साथ रिएक्शन होगी, यहाँ प्रोटॉन जुड़ जाएगा इस पे। अब यहाँ से जो पहले से बेंजीन वलय का प्रोटॉन है वो बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन दे करके निकलेगा, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, वहाँ पे ये बेंजीन वलय का प्रोटॉन जुड़ जाएगा। अब बना हुआ जो कंपाउंड है उसका हाइड्रोलाइसिस किया जाता है, एसिडिक सॉरी बेसिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस किया जाता है, तो दो, दोनों Cl हैं, क्लोराइड हैं, वो निकल जाएंगे, उसकी जगह हाइड्रोक्साइड समूह आ जाएंगे, हाइड्रोक्सी समूह आ जाएंगे सॉरी, और हाइड्रोक्सी एक कार्बन पे दो हाइड्रोक्सी ग्रुप स्टेबल नहीं होते हैं, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जब इसको गर्म करेंगे तो डिहाइड्रेशन होगा, जल निकल जाएगा और क्या बन जाएगा, सैलिसिल एल्डिहाइड। ऐसे ही ऑर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बना है, वैसे ही क्या बनेगा, पैरासैलिसिल एल्डिहाइड। मेजर प्रोडक्ट है वो ऑर्थो होता है, और ऑर्थो अगर ब्लॉक्ड होती है तो पैरा बनता है, और ब्लॉक्ड नहीं होती है तो भी माइनर प्रोडक्ट के रूप में पैरा प्रोडक्ट बनता है। और जब बेस के रूप में अगर NaOH काम में लिया गया है तो ऑर्थो प्रोडक्ट है वो मेजर होता है, और KOH लेते हैं तो पैरा प्रोडक्ट क्या होता है, मेजर होता है।
एग्जाम्पल दिया, अन्य एग्जाम्पल जैसे ये फिनोल का डेरिवेटिव है गुआइकोल, जिसकी ऑर्थो पोजीशन है वो पहले से मिथोक्सी ग्रुप के द्वारा ऑक्यूपाइड है, पहले से क्या है भरी हुई है। अब इसकी राइमर टीमान अभिक्रिया करवा रहे हैं तो दूसरी जो ऑर्थो पोजीशन है उस पर जुड़ने की पॉसिबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट काम करता है, इसकी वजह से पैरा पोजीशन पे स्टेरिक इफेक्ट कम होगा तो पैरा पे क्या होगा, राइमर टीमान अभिक्रिया के द्वारा फॉर्माइलेशन होगा और जो बनेगा वो क्या बनेगा, वैनिलीन। तो वैनिलीन बना है। अब है नाइट्रोसेशन ऑफ फिनोल, या फिनोल का जो नाइट्रोसेशन है उसका दूसरा नाम है लिबरमान नाइट्रोसो रिएक्शन या लिबरमान नाइट्रोसो टेस्ट। होता क्या है, इस अभिक्रिया का यू जो उपयोग है वो प्रयोगशाला में, लेबोरेटरी में जब अपन प्रैक्टिकल करते हैं उस दौरान आपको कोई कार्बनिक कंपाउंड दिया गया है और उसका पता लगाना है तो फिनोलिक कंपाउंड का टेस्ट है वो लिबरमान नाइट्रोसो टेस्ट के द्वारा ही किया जाता है। इसमें फिनोल की अभिक्रिया नाइट्रस अम्ल और H two S O four इनके द्वारा करते हैं तो लाल भूरे रंग का विलयन बनता है, वो लाल भूरा फिर हरे नीले में चेंज होता है और फिर अधिक मात्रा में पानी उसमें डालते हैं, जल डालते हैं तो वह लाल रंग का होता है और फिर उसको बेसिक मीडियम यानी एन ओ एच डालते हैं तो क्या है, नीला हो जाता है। क्यों होता है ये लाल हरा नीला रंग, कौन कौन से कंपाउंड बनने के कारण आता है, तो वो देखना। तो सबसे पहले फिनोल की अभिक्रिया नाइट्रस अम्ल से करवाई और नाइट्रस अम्ल है H two S O four और नाइट्रस अम्ल। अब यहाँ पे होता क्या है कि जब H two S O four और नाइट्रस अम्ल को आपस में मिलाते हैं तो जो H two S O four है वो एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये अपना प्रोटॉन देगा, वो नाइट्रस अम्ल के हाइड्रोक्सी समूह के साथ जुड़ जाएगा, यहाँ से एच टू ओ निकल जाएगा और क्या बनता है, एन ओ टू प्लस बनता है। और एन ओ टू यानी नाइट्रस अम्ल जब डाल रहे हैं फिनोल के साथ तो नाइट्रस अम्ल में इलेक्ट्रोफाइल और वो कौन सा है, नाइट्रोसोनियम आयन एन ओ प्लस। अब ये एन ओ प्लस है वो फिनोल की ऑर्थो और पैरा पोजीशन दोनों पे जुड़ सकता है, ऑर्थो पे भी जुड़ता है और पैरा पे भी जुड़ता है। तो यहाँ अपन ने देखा कि पैरा जो कंपाउंड बना है वो रेजोने वो है टोटोमेरिज्म के द्वारा, आइसोमेरिज्म जो है उसके द्वारा चेंज हो गया पैराक्विनोन मोनोऑक्सिम में। हाइड्रोक्सी समूह है उसका प्रोटॉन यहाँ से निकला, इलेक्ट्रॉन है ऑक्सीजन और कार्बन के बीच आए, फिर रेजोनेंस के द्वारा ये ऑक्सिम बना लिया। जो नाइट्रोसो पैरा नाइट्रोसोफिनोल है उसका दूसरा समावयवी क्या बन गया, पैराक्विनोन मोनोऑक्सिम। ये मोनोऑक्सिम जो बना है ये कैसा है, भूरा, लाल भूरा, लाल भूरा रंग जो स्टार्टिंग में आएगा वो किसके कारण आएगा, पैराक्विनोन मोनोऑक्सिम के कारण।
अब जो ये बना हुआ पैराक्विनोन मोनोऑक्सीम है, वो रिएक्टिंग जो मिक्सचर है उसमें फिनोल जो प्रेजेंट है पहले से, उस फिनोल से रिएक्शन करेगा। इस मोनोऑक्सीम का हाइड्रो हाइड्रोक्सी समूह ऑक्सीम का और फिनोल का पैरा हाइड्रोजन है, वो दोनों रिएक्शन करके एच टू ओ निकल जाएगा और ये कंपाउंड बनेगा। अब यहाँ क्या माध्यम अपने को पता, अम्लीय माध्यम है, अम्लीय माध्यम है तो ऑक्सीम की जो ऑक्सीजन है उसका प्रोटोनेशन हो जाएगा और इस कंपाउंड पे पॉजिटिव चार्ज है तो काउंटर आयन के रूप में क्या जुड़ जाएगा, हाइड्रोजन सल्फेट आयन, और क्या बन गया, इंडोफिनोल हाइड्रोजन सल्फेट, जिसकी वजह से कौन सा कलर आता है, ब्लू ग्रीन कलर आता है। अब बना हुआ जो इंडोफिनोल हाइड्रोजन सल्फेट है उसका डाइल्यूशन करते हैं, डाइल्यूशन करने से क्या बन जाता है, इंडोफिनोल बन जाता है, और ये इंडोफिनोल कैसा होता है, ब्लू कलर का होता है। अब इस बने हुए इंडोफिनोल, सॉरी रेड कलर का होता है, और इस रेड इंडोफिनोल में जब अक्षार NaOH डालते हैं तो इसका क्या बन जाता है, सोडियम साल्ट बन जाता है, सोडियम साल्ट ऑफ इंडोफिनोल बन जाता है, और जो कैसा होता है, ब्लू रंग का होता है। और यही टेस्ट के अंदर अब सबसे लास्ट में अपने को कौन सा कलर मिलता है, ब्लू कलर अगर आता है तो ये क्या है, फिनोल है, और नहीं आता है तो फिनोल नहीं है। ये रिएक्शन लिबरमान नाइट्रोसो टेस्ट अगर पॉजिटिव है तो फिनोल है और नेगेटिव है तो फिनोल।